आज प्रत्यक्षमने मैच देखा वास्तों में ही एक ऐसा खुशिक अक्षण है यह और मैं समझता हूँ कि इस प्रकार का यह यह जो ड्रैकन फिल्ड का शायद देश का पहला गोड़ बैडल है कि एक बार जो इंडिज्वल्स का गेम है उसमें हमारे बिंद्रा कि वो गोल्ड मेंड लेके आया थे और अब यह यह मैडल इस समय यह बहुत बड़ी उपलब्दी कि देश की उपलब्दी है साथ में हरियाना की में पप्ति है हरियाना का अपना जो योगदान है मैं समझता हूं इस दोल्ड के कारण से देश के खेलों के इस थ्यास का एक योगदान बरा बना है और इस अउसर पर मैं अपने मन की गரाही से हरियाना सरकारकरण से पूरे देश को बदा ही देता हूं हरियाना की जन्ता देश की जन्ता हर्ष से उल्लाज से यानि उमंग भरे अपने अंदाज में खुश है परसंन है और इस अवसर पर जैसे मने पहले बताया कि जैसे ही उमारे टोकियों से सब खिलाडी वापिस आएंगे तो तेरा तारीक को हम लोग इसका एक जशन बुनाएंगे वास्ता में जैसे कहते हैं ना कि टोकियों में हर्याना के छोरे ने लठ गाट दिया और लठ क्या भाले वड़ा लठ गाट दिया चोरे ने कमाल कर दिया आप एक शाक अनुरूप जैसे हम पहले भी सोचते थे कि गोल्डम को मिलेगा रोंड मिला और इस अवसर पर तेरा तार उनको जो हमारी पॉलिसी है उसमें छे क्रोड रुपे की राशी वह भी दी जायेगी साथ हमें क्लास वन की नौकरी और नौकरी में भी हमारी ओफरन को यह रहेगी कि हम पंचकुला में एक सेंटर ओफ एक्सलेंस फर एथलेटिस यह बनाएंगे और उसमें उसका हैड बना देखरेख में अधिलिश्टी लैथरडेक्स के सारे खेलों को और अच्छे प्रकार से बढ़ावा मिले और इसमें आगे बढ़ें पंचकुला क्योंके वह स्वाम यहां प्रैक्टिस भी करते रहे हैं एक परकार का पानी पत उनका अपना जनमस्तान ज़ूर है लेकिनों प प्लोट 50% की कंसेशन पर बाकी सब में अडलिस्ट को देंगे इनको भी वह मिलेगा और मैं समझता हूं कि खेलों के हमारे इधियास में आज स्वरणिमी यह इसका जो श्रे है वो अर्याना की धर्ति को जाता है यहां के जो खेल प्रेमी सब लोग हैं जो उनका उसाब ढहत जो खेल विभाग है उसके माध्यम से उनको उन जैसे खिलाड़ियों को त्यार किया जाता उसको खोग जाता है लोगा अर्याना की देश की जनता को जाता है जितके शुद कामना है उनके साथ थी और आगे एक मेडल हमने जीता है और इसके साथ मेडल्स की टैली हमारी अब 66 में स्थान पर थे अब आज 44 में स्थान पर आ गए एक दो 22 देशों को पार करके